नमस्कार दोस्तों, मैं Yajurvendra Mahajan, Deepstambh foundation Jalgaon इस संस्था में काम करता हूँ। एजुकेशन, करियर, पर्सनालिटी और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की गाइडेंस में हम काम करते हैं। नॉर्मल बच्चों के साथ तो मैं काम करता ही हूँ, लेकिन उसी के साथ physically challenge youth, orphan, tribal youth, इनके लिए भी हम बहुत काम करते हैं। आज मैं आपसे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स यदि आपको देनी है, आपको ऑफिसर बनना है, यदि आप ये सिलेक्शन करने जा रहे हैं तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें मैं आपसे आज कहूँगा। देखिए, मेरा पंद्रह साल का एक्सपीरियंस कहता है लोग इस फील्ड में क्यों आते हैं। पहले तो इस पोस्ट सारी जो है IAS, IPS, IRS और अलग-अलग पोस्ट, इसको सोसाइटी में बहुत प्रेस्टिजियस माना जाता है, इसके लिए लोग आते हैं। दूसरा तो है इसमें बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलती है, इसके लिए लोग आते हैं। तीसरी बात लोगों को बहुत अच्छी इस फील्ड में लगती है यही कि एक लीडिंग पोजीशन हमें इस फील्ड में मिलती है। इस जॉब में अच्छी सैलरी होती है, फैसिलिटीज़ होती है, जिससे हम बहुत अच्छी ज़िंदगी बिता सकते हैं। लेकिन ये बहुत पैसे वाली बात यदि आपके दिमाग में है तो ये बहुत ठीक नहीं है। इस फील्ड में फैशन बन के बहुत लोग आते हैं, फैशन है यहाँ आने का, एक्चुअली पैशन होना चाहिए। हमारे देश में गवर्नमेंट जॉब बहुत अच्छी लगती है, गवर्नमेंट का काम अच्छा लगे या ना लगे, गवर्नमेंट की फैसिलिटीज़ लेनी हो या ना लेनी हो, लेकिन गवर्नमेंट की जॉब बहुत अच्छी लगती है। इस अलग-अलग प्रकार से लोग सोचते हैं और इस फील्ड में आते हैं। मैं ऐसा नहीं कहता कि आप इस तरीके से सोचिए मत, लेकिन इन सारे क्राइटेरियाज को आप सेकेंडरी इंपॉर्टेंस दीजिए। ये सेकेंडरी इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है इस क्षेत्र का जो वर्क प्रोफाइल है वो आप जानना चाहिए। ये वीडियो देखते ही या इसी के पहले आप मेरा एक और वीडियो है यूट्यूब पर, करियर कैसे चुने, वो ज़रूर देखिए, उससे आपको क्लैरिटी और आएगी। देखिए, गवर्नमेंट फील्ड में आपको जॉब करनी है, लीडिंग पोजीशन पर कर, पोजीशन पर करनी है, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये वर्क प्रोफाइल क्या है ये आपको जानना है, क्योंकि आपको 30 साल तक इसमें काम करना है। वर्क प्रोफाइल का मतलब क्या होता है?
वर्क एनवायरनमेंट क्या है, किस माहौल में आपको काम करना है तीस साल तक, कौन से स्किल सेट्स की आपको ज़रूरत है, किस प्रकार का काम है, यानी टेबल वर्क है, ऑफिशियल वर्क है, फील्ड वर्क है, किस प्रकार का काम है। उसी के साथ आपको इस फील्ड्स में क्या चैलेंजेस है ये भी पता चाहिए। हमें हमेशा गाड़ी, बंगलो, उनका रुतबा ये सब दिखता है, दिखाया जाता है। चैलेंजेस क्या है, किस प्रकार से काम करना होता है, ये भी आपको पता चाहिए। इसी के साथ आपको ये पता चाहिए कि ये एग्ज़ाम में क्या बातें ज़रूरी है, इसकी डिफ़िकल्टी लेवल क्या है, सिलेबस क्या है, इसका क्वेश्चन पेपर्स का फॉर्मेट कैसा है, सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होती है, ये भी बातों का जानना बहुत ज़रूरी है। मैं ये जो सब कह रहा हूँ ये पहले जानना है, फिर हमें फाइनल सिलेक्शन करना है कि हमें इस क्षेत्र में आना है या नहीं। हम हमेशा उल्टा करते हैं, हम अभी डिसाइड कर लेते हैं कुछ भी करना है और उसके बाद जानने की कोशिश करते हैं और फिर हमारा डिसीजन कुछ सालों के बाद गलत हो जाता है। इसलिए वर्क प्रोफाइल क्या है और दूसरी बात इसकी सिलेक्शन प्रोसीजर, कॉम्पिटिटिव एग्जाम है क्या, ये जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए किस प्रकार की पर्सनालिटी ज़रूरी है बीइंग एन ऑफिसर। पहली बात तो ये जानना चाहिए कि ये सेवा का काम है। All India services, Union Public Service Commission, हम वहाँ सेवा करने के लिए जा रहे हैं, हम रौब जमाने के लिए वहाँ नहीं जा रहे हैं, हम सेवा करने के लिए जा रहे हैं। और किन लोगों की सेवा? जो बहुत ही अंडर डेवलप्ड है, अभी भी जिनको खाने से लेकर परेशानियां हैं, इन लोगों की सेवा। और दूसरी बात करनी होती है, इस फील्ड में आपको डेवलपमेंट करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है, समाज का और देश का विकास करने की अपॉर्चुनिटी, तो इसलिए यहां पर आना है। दूसरी बात जरूरी है, यहां पर बहुत काम है। हमें ऐसा लगता है कि हम साहब बन गए तो कुछ काम नहीं होता है। जितनी पोस्ट आपकी ऊंचाई पर उतना काम आपका ऊंचा होता है, उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होती है। तीसरी ये बात है कि ये ट्रांसफरेबल जॉब है और इसी के साथ काम का जो नेचर है वो वर्सेटाइल है। अलग-अलग प्रकार का काम आपको करना है और उसमें खुद को अकोमोडेट करना है। इस प्रकार की ये सेवा है, इस प्रकार के ये जॉब है। Accordingly your personality is required.
आपको वर्साटाइल नॉलेज चाहिए, आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी चाहिए, डिसीजन मेकिंग एबिलिटी बहुत अच्छी चाहिए, उसी के साथ टीम वर्क बहुत अच्छा होना चाहिए, लोगों के साथ आप काम अच्छे और कंफर्टेबल ढंग से कर सकते हो। इसी के साथ चैलेंजेस फेस करने की आपको आदत चाहिए, बहुत काम करना आपको अच्छा लगता हो। इन सारी बातों में यदि आप हो, आपके पर्सनालिटी में ये है, तो ये सर्विसेज आपके लिए है। इन सारी बातों को जानने के लिए कुछ किताबें पढ़ना ज़रूरी है। मैं इन और मेरे सारे वीडियोस के बाद कुछ किताबों के नाम भी साथ में देता हूं, आप ज़रूर पढ़िएगा। ये सारी बातें जानने के बाद भी यदि आपको लगता है कि yes these services are for me, तो आप ज़रूर इस सर्विसेज में आइए। सिर्फ जॉब करनी है इसलिए मत आइए, आपको सिक्योरिटी मिल रही है, गवर्नमेंट जॉब मिल रही है इसलिए कभी मत आइए। Come as a passion, do it very professionally as your interest, then you will be successful and happy in this field. सबसे इंपॉर्टेंट होता है सक्सेसफुल होना उस फील्ड में और हम बहुत सेटिस्फाइड और हैप्पीनेस के साथ वो काम करना। यदि आपको इस फील्ड में आना है तो आपको तैयारी कैसे शुरू करनी है, इस पर भी मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा। सबसे पहली बात, एक प्लानर लेना है, जो मैं आपको इस वीडियो के बाद कुछ बुक्स की लिस्ट देने वाला हूं। एक प्लानर आपको ढंग से पढ़ना है जिससे आपको पूरा सिलेबस पता चलेगा। सिलेबस पता चलने के बाद दूसरी बात आपको करनी है, क्वेश्चन पेपर सेट लेने हैं प्रीलिम्स और मेंस दोनों के, और क्वेश्चन पेपर सेट पूरे पढ़ने हैं, उसका एनालिसिस करना है ढंग से। तीसरी बात आपको करनी है, आपको आपका बेसिक नॉलेज क्लियर करना है, ब्रश अप करना है। फिफ्थ स्टैंडर्ड से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक आपको किताबें पढ़ना है सारे सब्जेक्ट की। यदि आप UPSC कर रहे हो तो एनसीईआरटी की आप किताबें पढ़िए, आप स्टेट लेवल की एग्जाम दे रहे हो तो आप स्टेट लेवल की किताबें पढ़िए। ये क्यों पढ़ना है? आपने आज तक ये किताबें पढ़ी थी मार्क्स कैसे मिलेंगे इसलिए, इसलिए आपको अभी वो कंसेप्ट याद नहीं है। अब आपको ये किताबें पढ़नी है वो सारी कंसेप्ट जानने के लिए और समझने के लिए पढ़नी है, मार्क्स मिलाने के लिए नहीं पढ़नी। इसलिए आपको बेसिक किताबें पढ़नी है। उसके बाद आपको करना है बेसिक आपके स्किल सेट आपको अच्छे और करने हैं। कौन से बेसिक स्किल सेट होते हैं? एक, reading skill, writing skill, communication skill, comprehension skill, ये सारे स्किल्स आपको और और ज़्यादा बेहतर करने हैं।
और दूसरी बात एक करनी है, आपको पढ़ना है, आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है और आपको एक्स्ट्रा करिकुलर किताबें भी पढ़ना शुरू करना है। कम से कम महीने में एक किताब आप पढ़िए, ये बहुत ज़रूरी है। न्यूज़पेपर हर दिन पढ़ना है। ये पांच बातें ऐसी है कि ये बहुत ज़रूरी है जब आपको ये एग्ज़ाम की तैयारी शुरू करनी है। कौन से न्यूज़पेपर, कौन सी किताबें, ये सारी लिस्ट मैं आपको Deepstambh के एक्सपर्ट टीम ने जो दी है आपको अभी इस वीडियो के बाद ही देने वाला हूँ। छठी सबसे इंपॉर्टेंट बात है, take the guidance from quality organisation और क्वालिटी पीपल। गाइडेंस बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि यहाँ आपको मेरिट में आना है, सिर्फ क्वालिफाई नहीं करना है। आपको मेरिट में आकर सुपर क्लास वन पोस्ट लेनी है। और इस एग्ज़ाम में लगभग पाँच छः लाख लोग होते हैं, हम समझेंगे एक लाख बच्चे तो सीरियसली पढ़कर देते हैं। इनमें आपको आगे जाना है तो आपको गाइडेंस लेना है। आपकी इकोनॉमिकल कंडीशन ठीक नहीं है तो गवर्नमेंट की ओर से और Deepstambh की ओर से भी हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, हम जो बहुत गरीब बच्चे होते हैं उनको फ्री गाइडेंस भी प्रोवाइड करते हैं। क्यों? क्योंकि गाइडेंस बहुत ज़रूरी है। गाइडेंस लेना है तो एक ध्यान में रखना, कौन क्या कह रहा है और कितनी एडवर्टाइजमेंट आ रही है उस पर से कभी मत डिसाइड करना। आप खुद एक्सपीरियंस लीजिए, आप जाइए इंस्टीट्यूट्स में मिलिए, लेक्चर्स में बैठिए, उन लेक्चरर से आप कितने कंफर्टेबल हो, आपका कितना उनसे अच्छा कम्युनिकेशन हो पा रहा है, इस पर डिसाइड कीजिए कि गाइडेंस कहाँ लेना है। लेकिन गाइडेंस ज़रूर लीजिए। इस प्रकार से मैंने आपसे अभी बात की है। इस फील्ड में आना है तो क्या पहले सोचना चाहिए, किस प्रकार का काम होता है, किस प्रकार की पर्सनालिटी ज़रूरी है और पढ़ाई कैसे शुरू करनी चाहिए। तो इसके साथ आप शुरू कीजिए। आपको इसमें कोई भी सवाल पूछने हैं तो आप मुझे ईमेल कर सकते हो, आप एसएमएस भेज सकते हो और deepstambh डॉट ओ आर जी ये हमारी वेबसाइट है, इस पर भी बहुत सी बातें हमने दी है। Deepstambh UPSC MPSC लेक्चर्स ये यूट्यूब चैनल भी है जिस पर हम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के बारे में लेक्चर्स और गाइडेंस के वीडियोस पोस्ट करते हैं। ज़रूर देखते रहिए और हम मिलते रहेंगे। Thank you very much.